राम राम भाई सारे भाई ना तो बेसिकली भाई कैसे एक बंदा Canada में आकर काम कर सका है तो मेरे पास बहुत सी कमेंट आ रही थी कि भाई मैं एक Car Mechanic हूँ, कैसे मैं आगे Canada में काम कर सकूँ। तो भाई देख, सारी बात बताऊंगा इस video में, तो बिल्कुल भी स्किप करने की जरूरत नहीं है कैसे एक बंदा Canada में आकर काम कर सका। तो ठीक है, शुरू से बताता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले बात करूँ तो भाई यहाँ के जो मैकेनिक्स है ना, वो सारे मतलब मोस्टली एज ग्रुप के मैकेनिक्स है जो मैंने एक्सपीरियंस किया है। और जो हाइब्रिड और ईवी कार्स के स्किल वर्कर्स है ना, उनका परसेंटेज धीरे धीरे कम होता जा रहा है हर साल, मतलब रिटायरमेंट परसेंटेज पूरा हाई जा रहा है, हर साल धीरे धीरे कम होता जा रहा है, इसलिए यहाँ पे रिक्वायरमेंट ज्यादा बढ़ रही है। ये स्टैट्स भी शो कर रहे हैं कि यहाँ पे रिक्वायरमेंट्स है ऑटो Car Mechanics की, ठीक है। बाकी video में आगे बढ़ने से पहले ये मैं बता दूं, ये सारी जॉब्स जो है ना अवेलेबल है राइट now, ठीक है, ऑटो Car Mechanic की, ठीक है, जिसकी रिक्वायरमेंट्स है यहाँ पे, डिमांड है। जो बाकी दिखाया जा रहा है ना, जो मतलब अलग ही दिखाया जा रहा है कि भाई जॉब्स नहीं है, सिस्टम हैंग हुआ पड़ा है, वो ग्राउंड रियलिटी बिल्कुल उससे अलग है, ठीक है। जो ये जॉब्स दिखा रहा हूँ ना मैं, ये डिमांड में है और ये अवेलेबल है राइट now, ठीक है। बाकी यहाँ जो पे रेट है ना, वो पे आवर के हिसाब से मिलता है, मतलब घंटे के हिसाब से डॉलर मिलते हैं। तो रिक्वायरमेंट की बात बता दी मैंने, पे आवर्स की बात। अब मैं बात करता हूँ कि यहाँ पे कैसे आ सकते हैं और यहाँ पे परमानेंट कैसे हो सकते हैं और मतलब अपना सिस्टम कैसे सेट कर सकता है, मतलब एक बंदा India या कहीं से भी आके यहाँ पे कैसे काम कर सकता है, ठीक है। ये बात होगी। बाकी एजुकेशन में क्या चाहिए कि ट्वेल्थ के बाद कोई भी पॉलिटेक्निकल या आईआईटी की कोई भी सर्टिफिकेट हो, या मतलब किसी भी एरिया का सर्टिफिकेट हो, किसमें इंजन में या सस्पेंशन में या ब्रेकिंग में या फिर इलेक्ट्रिकल सिस्टम में, किसी भी तरह का एक सर्टिफिकेट हो जिसमें आपको बताया जा रहा है कि भाई इस बंदे ने ये नॉलेज ली हुई है और इसको ये काम आता है, ठीक है। दूसरा क्या है, कम से कम एक या दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए उस जॉब का, या अगर तुम इंजन का काम कर रहे हो तो इंजन का ही एक या दो साल का एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है, क्योंकि वो आपकी फाइल को स्ट्रॉन्ग बना सकता है, ठीक है। या फिर ब्रेकिंग या सस्पेंशन का, मतलब आपको जो नॉलेज है ना, आपने जो काम किया हुआ है उसकी जो नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, बंदे को। तीसरा क्या है, तीसरा इंग्लिश की क्या रिक्वायरमेंट है। हाँ, बंदा सोचता है कि भाई अगर मैं जा भी रहा हूँ, पैसा लगा रहा हूँ और मैं इंग्लिश नहीं आती तो क्या फायदा। इंग्लिश बिल्कुल ही लो चाहिए होती है, मतलब पांच छह बैंड तो एक, एक बार या एक महीना भी पड़ेगा ना बंदा कोई इंग्लिश की, आराम से आ जाएंगे, ठीक है। पांच छह बैंड की रिक्वायरमेंट है, वो बिल्कुल आसान है, ठीक है। मतलब आराम से एक बंदा आईएल्स का एग्जाम देगा, आईएल्स की स्टडी करेगा ना, एक महीना पांच छह बैंड आराम से आ जाएंगे। तो इंग्लिश की रिक्वायरमेंट ना के बराबर है, ठीक है, पांच छह बैंड तो आराम से आ सकते हैं। क्योंकि छह बैंड क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि अगर स्टडी पे जाना है या we-, Work Visa पे जाना है, स्टडी पे छह से ऊपर चाहिए होंगे, Work Visa में पांच छह बैंड की रिक्वायरमेंट बहुत है, ठीक है। उसके बाद रिक्वायरमेंट क्या होगी एलएमआईए की, वो सारी बात मैं अलग से बताता हूँ। अभी समझ लेते हैं कि मतलब बारहवीं की रिक्वायरमेंट चाहिए और सर्टिफिकेट चाहिए और एक्सपीरियंस चाहिए, मतलब थोड़ी सी इंग्लिश चाहिए, ठीक है। अब समझ लेते हैं कि एक बंदे ने सारी रिक्वायरमेंट, ये चारों की चारों चीज आ गई, मतलब स-, सारी रिक्वायरमेंट फुलफिल कर दी, ठीक है। अब वो यहाँ पे कैसे आ सकता है, आने के लिए चार रास्ते हैं, L M I A, F S T P, ये मतलब सारी बात मैं अलग से बताता हूँ, समझ लेते हैं। अगर ये इसमें से एक ऑप्शन तुमने चूज कर लिया है, मतलब एल एम आई ए ले लिया है, वो एल एम आई ए होती क्या है, मतलब बेसिकली एक कैनेडियन एम्प्लॉयर जो है ऑफर लेटर भेजता है कि इस बंदे की मेरे को मेरी कंपनी में रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड मतलब वो बुलाता है तुम्हें और उसके बेस पे तुम जाते हो, ठीक है।
मान लेते हैं तुम आ गए यहाँ पे, सिस्टम हैंग हो गया, तो अब कैसे काम करोगे? वहाँ से एक एग्जाम होता है, मतलब Canada में एग्जाम का सर्टिफिकेट लेना होता है, रेड सील सर्टिफिकेट, जिसमें आप उस बेस पे आप Canada में हर जगह काम कर सकते हो, पूरे Canada में कहीं पे भी काम कर सकते हो। अब मैं बताता हूँ कि एल एम आई ए के जो मैं बात कर रहा था वो क्या है। बेसिकली ये लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट है। होता क्या है कि वहां पे Canada में जो बैठा है एक एम्प्लॉयर है, वो बताता है कि इस देश में मेरे को इस बंदे की रिक्वायरमेंट है, वो फिर ऑफर लेटर अप्लाई करता है, वो बंदा फिर अपने डॉक्यूमेंट्स लगा के फाइल लगाता है और फिर Canada का वीजा उसको मिलता है, ठीक है। तो दूसरा रास्ता क्या है भाई? दूसरा एक बंदा एफ एस टी पी, ये एक प्रोग्राम है, फेडरल स्किल ट्रेड प्रोग्राम, ठीक है। इसमें एक बंदा अपने मतलब पूरी फाइल लगाई उसने, अपना एक्सपीरियंस लेटर, एजुकेशन सब कुछ लगाया कि भाई मेरे पास स्किल है, मैं इस कंट्री में जा रहा हूँ इसलिए मैं अप्लाई कर रहा हूँ, मैं मैकेनिक हूँ, मेरे पास स्किल्स है इसलिए मैं इस देश में अप्लाई कर रहा हूँ। तब जाके वो आपकी फाइल को रिव्यू करेंगे और फिर आपको Canada का वीजा दे सकते हैं। तीसरा क्या है? तीसरा है टेम्परेरी फॉरेन वर्कर प्रोग्राम। इसी तरह से एक ये भी प्रोग्राम है जैसे पिछला प्रोग्राम था यानी एफ एस टी पी। यहाँ पे प्रोग्राम चलते रहते हैं कि भाई बंदे की जरूरत होती है, स्किल बंदे की जरूरत होती है, तो वो Canada में इंपोर्ट करते हैं बंदे, ठीक है। तो ये भी एक प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम के अंडर आप अपनी फाइल लगा सकते हो। बेसिकली होता क्या है कि बंदा अगर किसी बंदे को लीगली आना है ना, तो वो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लगाता है, अपना फंड भी दिखाता है। हाँ, फंड की बात रह गई थी, यहाँ पे फंड बैंक में दिखाना होता है कि भाई मेरे पास अपने खर्चे उठाने के लिए पैसे हैं, इसलिए मैं अपना थोड़ा सा स्किल मेरे पास है, इसलिए मैं Canada में जा रहा हूँ काम करने के लिए। तो आप Work Visa अप्लाई करते हो। स्टडी वीजा में क्या है, स्टडी करने के लिए मतलब मैकेनिक की स्टडी, मैंने मैकेनिक की स्टडी की है, ट्वेल्थ के बाद मैंने कोई सर्टिफिकेट किया है, उसके बाद मैं आगे फर्दर स्टडी करने के लिए मैं Canada जा रहा हूँ, इस तरह से स्टडी वीजा होता है। Work Visa कैसे होता है कि मैं वर्क करने के लिए जा रहा हूँ, मेरे पास स्किल्स है, मेरे पास एक्सपीरियंस है, इस तरह से मैंने फाइल बनाई हुई है। वो फाइल आप कंसल्टेंट के द्वारा, एजेंट के द्वारा आप ऑनलाइन सबमिट करते हो, जाके कैनेडियन गवर्नमेंट उस फाइल को रिव्यू करती है, समझती है कि हाँ इस बंदे की जरूरत है, तो वो Canada में आ सकता है। तो कैनेडियन गवर्नमेंट वीजा उसको देती है उस बंदे को कि हाँ तेरी रिक्वायरमेंट है, तेरी डिमांड है, तो आ सकता है यहाँ पे और काम कर सकता है, ठीक है। तो भैया मेन मुद्दा है सैलरी का कि, कि सैलरी कितनी मिलेगी। एक बंदा एक साल में चालीस से पचहत्तर हजार डॉलर कमा सकता है कैनेडियन डॉलर्स। वो यहाँ पे रुपीज के हिसाब से ढाई से पांच लाख रुपए, वो किस हिसाब से किस बेस पे कमा सकता है, मतलब उसको अगर जॉब मिल जाती है, जॉब कैसे मिल जाती है, या फिर एल एम आई ए से आता है या फिर दूसरे प्रोग्राम से, अगर दूसरे प्रोग्राम से आया हुआ है एल एम आई ए से आएगा तो उस बंदे के उस एम्प्लॉयर के अंडर ही काम करेगा। दूसरे प्रोग्राम से आएगा तो इंडीड या लिंक्डइन से उसके पास अगर जॉब मिल जाती है तो वो चालीस से पचहत्तर हजार डॉलर महीने के कमा सकता है एक बंदा, ठीक है। उसके बाद एक दो साल काम करने के बाद वो अपनी फाइल जो है वो कैनेडियन गवर्नमेंट को सौंप सकता है कि भाई हाँ अब मैं पीआर के लिए, परमानेंट रेजिडेंसी के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, मेरे को यहाँ पे पक्का कर दो। वो आपकी फाइल रिव्यू करेंगे। अगर आपके पॉइंट उस कैटेगरी के अंदर फॉरेन स्किल ट्रेड प्रोग्राम के अंडर आपकी फाइल लगाई जाएगी, उसमें आपके पॉइंट्स कैलकुलेट होंगे। अगर आपके पॉइंट्स पूरे मैच करते हैं उस रिक्वायरमेंट के तो आपको पीआर दे दी जाएगी। इस तरह से एक बंदा India से Canada आ सकता है और पीआर ले सकता है। कैसे काम करके, पॉइंट्स जोड़ के और डायरेक्ट अप्लाई करके, ठीक है। तो भाई ये थी video Car Mechanic के ऊपर, कैसे एक बंदा यहाँ पे आके काम कर सकता है। तो video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और subscribe कर देना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।